राजधानी दिल्ली के निजामुद्दिन इलाके में इस्थित मरकज की तबलीगी जमात में शामिल 24 लोग कोरोना पॉजटिव पाए गए हैं और कम से कम 200 संदिक्दों को अस्पताल में भरती कराया गया है अब इसे लेकर केजरिवाल सरकार की लापरवाही की बातें सामने आ रही है मीडिय रिपोर्ट्स के मताबिक अंडुमान निकोबार प्रशासन ने तबलीगी जमात में शामिल 10 लोगों को कोरोना पॉजटिव होने की बाद दिल्ली सरकार को बताई थी 25 मार्च को ही रिपोर्ट मिलने के बावजूद इस पर सिर्फ कागजी कारवाई होती रही पुलिस ने नोटिस तो जारी किया लेकिन कोई सक्त गदम नहीं उठाए आपको बता दें कि फिलहाल सीम के जरिवाल इस मुद्दे पर एक उचिस तरी बैठक कर रहे हैं हम इस वीडियो में आपको मामले की पूरी अपडेट देंगे रिपोर्ट के मुताबिक तबलीगी जमात में शामिल होने के बाद लोग अंडमान निको बार गए थे जहां उनकी तबियत खराब हो गई जाच में ये लोग को रोजना पॉजटिव पाए गए जिसकी रिपोर्ट दिल्ली को भेजी गई रिपोर्ट मिलने के बाद सरकार ने कागजी कारवाई तो की लेकिन कोई ठोस एक्षन नहीं लिया जमात में करीब बेड से 2000 लोग शामिल थे दिल्ली के स्वास्थ मंठरी सत्यन जैन ने कहा कि आयोजिकों ने गहोरला परवाही की है इस मेडिकल इमर्जंसी की स्थिती में भी इस आयोजन को ना रोख पाने के लिए डिल्ली सरकार की आलोशना हो रही है इस पर दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरीवाल ने एक उचिस्तरी बैठक बुलाई है जिसमें उप मुख्यमंत्री मनिश्य सौधिया, स्वास्त्यमंत्री सतेन जैन और कई वरिष्ट अधिकारी शामिल हैं आपको बता दें कि दिल्ली का निजामुद्दीन उस वक्त होट स्पॉट बनकर उभरा जब इस इलाके में एक मजहभी मजलिस के दौरान जुटे हजारों लोगों में से कम से कम 200 लोग कुरोना संक्रमण के लक्षन दिखने लगे इन में से 24 से अधिक में संक्रमण की पुष्टी भी हुई साती यावी दावा किया जा रहा है कि इसमें शामिल लोगों में कुरोना की वज़ा से 10 लोगों की मौत भी हो गई है निजामुद्दीन इस्थित मरकज पर हुए इस कारिकरम में मलेशिया, इंडोनेशिया, साओधी अरब और किर्गिस्तान के भी सैग्डो लोग शामिल हुए थे इसके बाद पुलिस ने अर्धसैनिक बलों की सहायता से इलाके की घेरबंदी कर दी है और सभी संदिग्धों को अस्पताल पहुँचाया गया है दिली के मुख्यमंत्री ने मरकज के मौलाना पर मुकदमा दर्ज करने के आदेश दिये हैं इस पर तबलीगी जमात की और से कहा गया है कि हमने लगातार पुलिस और अधिकारियों को जानकारी दी कि हमारे यहां लोग रुके हुए हैं वे लोग पहले से यहां आय हुए थे हमने किसी को बसड़े या सड़कों पर घूमने नहीं दिया और मरकज में बंद करके रखा जमात का कहना है कि हमने प्रधान मंत्री के आदेश का पालन करते हुए जिम्मेदारी से काम किया तब्लीगी जमात का यह भी कहना है कि लोगों को अपने गंतवे तक पहुंचाने के लिए हमने सरकार से सत्रा गाड़ियों के कर्शू पास की मांग की थी लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई गौर तलब है कि इसलाम में तब्लीगी जमात का मतलब होता है अल्लाह की कही बातों का प्रचार करने वाला समून और मरकज का मतलब होता है मीटिंग के लिए जगा दरसल तबलीगी जमात से जुड़े लोग पारमपरीक इसलाम को मानते हैं और इसी का प्रचार प्रसार करते हैं निजाम-द्दीन इलाके में इसका मुख्याला है लेकिन यहाँ सवाल यह उठता है कि जब इस वैश्विक महामारी की वज़ा से मक्का और मदीना भी बंद कर दिये गए हैं तो दिल्ली में इतनी बड़ी रिलिजियस गेदरिंग या कहें धार्मी का उजन क्यों किया गया जिसका खामियाजा पूरे देश को उठाना पड़ सकता है यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्षन बताइए अगर यह वीडियो आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे शेनल को सब्सक्राइब कर लिजे और अगर फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारा पेज लाइक कर दीजे